Welcome back. इसमें हम लोग, इस चैप्टर में हम लोग Ionic equilibrium के क्वेश्चंस को कवर कर रहे हैं जून 2022। ओके, तो वन बाय वन शुरू करते हैं। ये ठीक से आया नहीं था इसका, तो ये मैंने हाथ से लिख दिया है फर्स्ट क्वेश्चन को। ये सॉल्युबिलिटी से रिलेटेड क्वेश्चन है। कह रहे हैं find the solubility of B I two S three in pure water. सबसे ईजी क्वेश्चन। देखो कभी भी सॉल्युबिलिटी का क्वेश्चन आए, देखो सॉल्युबिलिटी जब कॉमन आयन के साथ आता है तो थोड़ा सा टफ भी होता है, लेकिन प्योर वाटर आए तो बहुत ईजी। क्या करना है इसमें, इसका equilibrium आप स्टैब्लिश करो। B I two S three, ये equilibrium स्टैब्लिश करेगा B I three plus plus two, sorry ये थ्री होगा, इसका कोफिशिएंट थ्री है, थ्री एस टू माइनस, ये equilibrium हमने स्टैब्लिश करा दिया। अब इनिशियल ये सॉलिड होता है, जब भी किसी की के एस पी गिवन हो तो ओरिजिनल सॉलिड होगा, वो अपने घुले हुए आयंस के साथ equilibrium स्टैब्लिश करता है। तो don't forget to put here solid. और सॉलिड का तो हमेशा वन लेते हैं, तो उसके नीचे कुछ लिखेंगे नहीं, क्योंकि जहाँ भी मुझे पुट करना होगा उसको वन पुट करना होगा। तो यहाँ पे आते हैं equilibrium पे अब स्टैब्लिश कराने जा रहे हैं, तो equilibrium पे इसको कुछ मत लिखो डैश, क्योंकि ये सॉलिड है। अब मान लो इसका एस मोल्स डिजॉल्व हुआ, S moles per litre dissolve हुआ, जो जिसको कि हम सॉल्युबिलिटी कहते हैं, यानी इसकी सॉल्युबिलिटी अगर एस है तो ये बनेगा टू एस और ये बनेगा थ्री एस। बस इसको इक्वेट कर दो। हमें पता है इसका जो equilibrium कांस्टेंट के एस पी होगा वो होगा इसका कॉन्सेंट्रेशन पे पावर टू, यानी टू एस पे power two and three S इस पे पावर थ्री, ठीक है। और इसको इक्वेट करेंगे हम, जो गिवन वैल्यू है one point zero eight into ten to the power minus seventy three, ठीक है। तो इसको आप सिंप्लीफाई कर लेना, ये इधर से फोर आएगा और इधर से ट्वेंटी सेवन आएगा, और नेट एस की पावर फाइव हो जाएगी, एस की power net five, one point zero eight into ten to the power minus seventy three, और ये जो वैल्यू आ जाएगा वन ज़ीरो एट ही आ जाता है, हम्म, वन ज़ीरो एट आ जाएगा। तो इसका मतलब इससे जब आप इसको डिवाइड करोगे ना, ठीक है, डिनोमिनेटर में आएगा तो इसमें डिनोमिनेटर में एक हंड्रेड आ जाएगा, तो हंड्रेड डिनोमिनेटर में आते ही ये हो जाएगा ten to the power minus seventy five. तो एस पे power five ten to the power minus seventy five, तो एस आ जाएगा ten to the power minus fifteen. तो यही आंसर है इसका। Now heading for the next second question पे आते हैं। देखो ये कह रहा है the amphoteric nature of water is explain by using Lewis acid oblique base concept. तो ये आधा करेक्ट है आधा गलत है। पहले मैं आपको बताता हूँ लुईस एसिड क्या होता है। लुईस एसिड जैसे कि B C L three is Lewis acid, B C L three type का। इसमें क्या है कि इसका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है बोरॉन का। देखो इसके आउटर मोस्ट में एक दो तीन चार पाँच छः, क्योंकि आउटर मोस्ट में थ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तीनों की शेयरिंग से सिर्फ छः ही पूरा कर पाया ये। तो इसके पास एक वैकेंट ऑर्बिटल है जहाँ पे किसी भी लोन पेयर वाले स्पीशीज़ के इलेक्ट्रॉन को ये एक्सेप्ट करना चाहेगा ताकि ये अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर सके। तो ऐसे स्पीशीज़ को जो लोन पेयर एक्सेप्टर होते हैं, इसी को हम कहते हैं लुईस एसिड, ठीक है। तो वाटर में ऐसा कुछ भी नहीं है। वाटर का ये देखो स्ट्रक्चर सभी के दनादन कंप्लीट है, ठीक है, ऑक्सीजन का ऑक्टेट ही कंप्लीट है, Hydrogen का डुएट कंप्लीट है, तो ये इस जस्टिफिकेशन से एसिड नहीं है, रेदर ये आर्हेनियस कॉन्सेप्ट से है। अगर एच टू आप लोगे ना तो ये H plus plus O H minus H plus देने की एबिलिटी रख रहा है, इसीलिए ये एक एसिड है। तो इसीलिए ये जो स्टेटमेंट इसने दिया है ना कि ये लुईस एसिड है उसके कारण एसिडिक है, ये गलत हो गया। हाँ, लुईस बेस वाला सही है, जैसे ये लुईस बेस है जिसके पास लोन पेयर इलेक्ट्रॉन हो जो किसी को डोनेट कर सके, तो वाटर ऐसा कर सकता है, इसके पास एक नहीं दो दो लोन पेयर है, तो ये ऐसा कर सकता है, तो it can be Lewis base, ये हम जस्टिफाई कर सकते हैं, ये नहीं, इसीलिए पहला स्टेटमेंट गलत। Water acts as an acid with ammonia, बिल्कुल सही है, अमोनिया एक बेस है तो इसको तुरंत एच प्लस दे देगा। जैसे वाटर लो और अमोनिया ले लो तो अमोनिया इससे एच प्लस गेन कर लेगा, और एच प्लस गेन करने के बाद ये O H negative and N H four plus, जो कि N H four O H collectively आप कहते हो, बनाता है। ठीक है, तो ये तो सही है। And as a base for H two S बिल्कुल सही है, इससे एच टू एस इससे ज़्यादा स्ट्रॉन्गर एसिड आ गया, तो ये इससे एच प्लस को गेन कर लेगा, तो ये एच एस माइनस, उसने एक एच प्लस लूज़ किया, एच एस माइनस, और वाटर हो जाएगा एच थ्री ओ प्लस, इसने एच प्लस गेन कर लिया। तो इसीलिए सेकेंड वाला करेक्ट है, अमोनिया के साथ ये एक एसिड की तरह और एच टू एस के साथ ये एक बेस की तरह एक्ट करेगा, ये करेक्ट है, इसीलिए ए डी आ जाएगा इसमें। Now heading for the next. अब देखो ये क्या कह रहा है, 50 M L point one molar acetic acid, देख रहे हो ये हमें दे दिया है इतना acetic acid is being titrated with point one molar N A O H, twenty five M L of N A O H has been added, find the P H of the solution. देखो भाई थोड़ा सा गेस करो इसमें। अब देखो इस क्वेश्चन में क्या है, पहले प्लानिंग करते हैं। ये देख के ही पता चल रहा है कि एन ए ओ एच की क्वांटिटी कम है, ट्वेंटी फाइव एम एल है, क्योंकि मोलैरिटी दोनों की सेम है, इसका वॉल्यूम कम है और इसका वॉल्यूम ज़्यादा है, तो इसकी क्वांटिटी कम है। ऐसे क्वेश्चन सीधे बफर पे जाते हैं। अब मैं बता रहा हूँ एक बार में ही क्लियर हो जाएगा और आज के बाद कभी बफर के क्वेश्चन में दिक्कत नहीं आएगी। बफर तो देखो होता क्या है, जब भी हम एसिड प्लस बेस को मिलाते हैं तो भूल जाओ पहले ये आयनी का क्वेश्चन है, सबसे पहले ये स्टोइकियोमेट्री का क्वेश्चन होता है। पहले इनका रिएक्शन कराओ, क्या बचा है ये देखो। अगर एसिड बेस को रिएक्शन कराने के बाद सिर्फ सॉल्ट बच जाए, ओनली सॉल्ट बचे, तो ये हाइड्रोलाइसिस ऑफ सॉल्ट का केस है, हाइड्रोलाइसिस ऑफ सॉल्ट का केस है। ठीक है, तो ये इंश्योर करना होगा, पहले आपको रिएक्शन कराना होगा Mole concept, लिमिटिंग रिएजेंट वगैरह लगा के, उसके बाद देखो कि फाइनली क्या बचता है। सिर्फ सॉल्ट रह गया, ओनली सॉल्ट, और कुछ नहीं बचा, तो वो हाइड्रोलाइसिस ऑफ सॉल्ट का केस है, जिसमें तीन केसेस आते हैं। ठीक है, हाइड्रोलाइसिस में एक एस डब्ल्यू सॉल्ट, दूसरा डब्ल्यू एस सॉल्ट और तीसरा डब्ल्यू डब्ल्यू सॉल्ट। तो ये अभी मैं कवर नहीं कर रहा क्योंकि क्वेश्चन इससे रिलेटेड नहीं है। दूसरा, जब ए और बी है, ठीक है, एसिड और बेस को आपने मिलाया, ठीक है, इसके बाद बचा रह गया, एक वीक एसिड बच गया और उसका सॉल्ट बच गया, या वीक बेस बच गया प्लस उसका सॉल्ट बच गया, तो ये होता है बफर का क्वेश्चन। बफर यही अभी हमारा डिस्कशन है, क्योंकि अभी जो केस है उसमें देखो वीक एसिड बच रहा है, एसिटिक एसिड, क्योंकि एसिटिक एसिड की क्वांटिटी कम है और ये एक वीक एसिड है, यहाँ पे के भी दिया हुआ है, इससे कंफर्म हो रहा है कि वीक एसिड है, तो वीक एसिड बचेगा और प्लस एन के साथ रिएक्शन जितना पार्ट रिएक्ट करेगा वो सॉल्ट में बदलेगा, तो वीक एसिड प्लस सॉल्ट ये वाली कैटेगरी है, तो ये बफर है। तो अब जो बफर है वो दो टाइप के, यही जो दो टाइप मैंने लिखे हैं, एक को हम कहते हैं एसिडिक बफर। आप कहोगे सर ये क्या होता है, मैं कहूँगा देखो कुछ नहीं, एक वीक एसिड प्लस उसका सॉल्ट ये बचा रह जाए तो ये एसिडिक बफर है। और इसके लिए पीएच का फॉर्मूला है P K A plus log concentration of salt, salt का कॉन्सेंट्रेशन बाय एसिड का कॉन्सेंट्रेशन, जो वीक एसिड बचा हुआ है उसका कॉन्सेंट्रेशन। आप कह सकते हो कि, कि क्या सर कॉन्सेंट्रेशन निकालना जरूरी है, मैं कहूँगा नहीं, तुम मोल्स भी रख सकते हो डायरेक्ट, क्योंकि कॉन्सेंट्रेशन होता है moles by volume, moles by volume, तो वॉल्यूम वॉल्यूम कैंसिल हो जाएगा क्योंकि दोनों का वॉल्यूम सेम है, एक ही बर्तन में दोनों होते हैं। ठीक है, ऐसे ही बेसिक बफर, बेसिक बफर आएगा, जब बेसिक बफर आएगा तो इसमें वीक बेस होगा, डब्ल्यू बी मतलब वीक बेस और उसका सॉल्ट का कॉम्बिनेशन होना है, सॉल्ट। तो आप कहोगे सर इसके लिए क्या होगा, मैं कहूँगा कुछ नहीं, यही फॉर्मूला रहेगा, बस जहाँ जहाँ एच है वहाँ ओ एच कर दो, जहाँ जहाँ के है वहाँ के बी कर दो, जहाँ एसिड है वहाँ पे बेस कर दो। यानी इसका formula P O H is equal to P K B plus log salt by base, यही होना है फॉर्मूला। अब देखो ये क्वेश्चन कैसे क्रैक होता है। ठीक है, अभी मुझे इस फॉर्मूले को यूज़ करना है, तो I am heading for this. मैं प्लानिंग मेरी ये है कि मुझे सॉल्ट के मोल्स और एसिड के मोल्स निकाल के इसमें पुट कर देने हैं, क्योंकि मैंने बताया ना यहाँ पे हम मोल्स को भी रख सकते हैं, और के तो मुझे पी के डायरेक्ट दिया हुआ है, तो मेरा टारगेट है एसिड और सॉल्ट के मोल्स को निकालना। तो आते हैं पहले, जैसे मैंने बताया कि पहले तो इन दोनों का रिएक्शन कराएंगे, यानी ये क्वेश्चन स्टोइशियोमेट्री का है। तो आप रिकॉल करो मोलैरिटी क्या होती थी, मोलैरिटी होती है moles by volume into thousand. तो यहाँ से अगर मैं मोल्स निकालना चाहूँ तो मोल्स आ जाएगा molarity into volume by thousand. ठीक है, तो इससे मैं इसके मोल्स फाइंड कर रहा हूँ। ये रहा इसकी मोलैरिटी, ये रहा इसका वॉल्यूम। तो मोलैरिटी की जगह मोलैरिटी को, वॉल्यूम की जगह वॉल्यूम को पुट करो, तो इसके जो मोल्स आएंगे एसिटिक एसिड के, ये आ जाएंगे मोलैरिटी इंटू वॉल्यूम, जो कि हो जाएगा फाइव, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो फाइव डिवाइडेड बाई थाउजेंड, जिसको कि ten to the power minus three, इतने मोल्स हो गए। फिर यहाँ पे आ जाओ, यहाँ कहोगे कि सर ट्वेंटी फाइव एम एल और दिस मच है, तो इसके लिए क्या करेंगे, मैं कहूँगा सेम फॉर्मूला। तो यहाँ एन ए एच के जो मोल्स आएंगे वो हो जाएंगे, इसमें भी मोलैरिटी इंटू वॉल्यूम, जो कि हो जाएगा two point five into ten to the power minus three moles. तो दोनों के मोल्स आ चुके हैं भाई। अब हमारे पास, अब मुझे रिएक्शन लिखने की बारी है, तो लिखता हूँ मैं, क्योंकि पहले भूल जाओ ये आयनी का क्वेश्चन है, सबसे पहले ये Mole concept का क्वेश्चन है। एसिड बेस मारधार करेंगे पूरा, कोई एक को पूरा ख़त्म होना है, वही हमें डिसाइड करना होता है कौन ख़त्म हो रहा है। तो इसका सॉल्ट बनेगा C S three C O N A plus H two O.
तो शुरू करते हैं। इसके मोल्स कितने थे, तो ये था five into ten to the power minus three. इसके मोल्स कितने हैं, तो ये two point five into ten to the power minus three moles. अब फाइनल क्या हो जाएगा, फाइनल ये जीरो लिमिटिंग है, ये जीरो, और इसके एक मोल के लिए इसका एक मोल चाहिए, दोनों का कोफिशिएंट वन है, तो एक के लिए एक चाहिए तो टू पॉइंट फाइव के लिए टू पॉइंट फाइव चाहिए, तो इसमें से टू पॉइंट फाइव हटा दो जो रिएक्ट कर गया, तो फाइव में से टू पॉइंट फाइव माइनस करोगे तो टू पॉइंट फाइव आएगा, तो इतना इसके मोल्स बचे रह गए। यहाँ पे ये प्रोड्यूस कितना हुआ सॉल्ट, तो आप इसके एक मोल से इसका एक मोल प्रोड्यूस कर रहे हो, देख लो वन से वन प्रोड्यूस हो रहा है, तो टू पॉइंट फाइव से ये भी प्रोड्यूस होगा two point five into ten to the power minus three, पानी लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो आप कहते हो कि सर फाइनली तो फिर हमारे पास ये बच गया एक वीक एसिड और उसका सॉल्ट, तब तो ये जो कॉम्बिनेशन है वीक एसिड उसका सॉल्ट का, ये एसिडिक बफर होगा। तो उठाओ आप तुरंत एसिडिक बफर, क्योंकि हमसे पीएच ही पूछा गया, एसिडिक बफर का फॉर्मूला रख दो। पीएच इज इक्वल टू जो मैंने लिखा था पीके, ये रहा पीके की वैल्यू 4.76, तो डायरेक्ट मैंने लिख दी, प्लस लॉग सॉल्ट के मोल्स ऊपर में, ये रहा ये सॉल्ट के moles 2.5 point five into ten to the power minus three by acid के मोल्स ऊपर में, ये रहा एसिड का moles 2.5 point five into ten to the power minus three, ये भाई ये तो कैंसिल हो गया, कैंसिल होके वन, लॉग वन जीरो होता है, यानी 4.76 will be the answer. तो नियरेस्ट इंटीजर में इसने कहा है और ten to the power minus two के फॉर्म में लिखने का के लिए कहा है, तो four seventy six into ten to the power minus two आएगा इसका वैल्यू माइनस टू, यानी four seventy six will be the answer, four seventy six। यही इसका पूरा तरीका हुआ। चलो तो आते हैं नेक्स्ट पे, हेडिंग फॉर द नेक्स्ट. अब कह रहा है the student needs to prepare a buffer solution, इसे डायरेक्ट बोल दिया, बहुत अच्छा एग्जामिनर था, बफर डायरेक्ट बता दिया। Buffer solution with propanoic acid and its sodium salt, यानी देखो एक एसिड लिया है प्रोपेनोइक एसिड और उसका सॉल्ट, तब तो एसिडिक बफर है क्योंकि एसिड और उसका सॉल्ट है। अब फॉर्मूला साइड में लिख के रख लो, P H is equal to P K A plus log salt, ये रहा सॉल्ट ऊपर में लिखा हुआ है, एन ए प्लस हटा दिया, सोडियम सॉल्ट कह रहा है ना, तो एन ए प्लस हटा के लिखा है इसने। तो ये देखो प्रोपेनोइक एसिड है, तीन कार्बन का एसिड, तो यही है, मैं भी लिख देता हूँ C H three C H two C O O negative, आपको अच्छा लग रहा है एन ए प्लस लिख दो, ये बाई एसिड, ये रहा पूरा बड़ा सा जो हमें चाहिए। अब से मैं इसको कुछ एक्स करके लिखूंगा, इसको एक्स लिखूंगा पूरे को क्योंकि इसकी वैल्यू चाहिए। ये फॉर्मूला होगा। देखो के की वैल्यू इतनी दे रखी है, तो सबसे पहले तो भाई इसे सॉल्व करना होगा, यही सबसे टेढ़ा काम है। तो के ये है one point three into ten to the power minus five, तो यहाँ पे माइनस लॉग लगाओ क्योंकि पी के का मतलब होता है माइनस लॉग ऑफ के, तो माइनस लॉग ऑफ के हो जाएगा minus log one point three into ten to the power minus five, ठीक है। ये माइनस लॉग से ये आप अब इसको सिंप्लीफाई करना शुरू करो, इसको तो मैं पी के लिख देता हूँ, पी के माइनस को ब्रैकेट में अलग कर लो, तो ये हो जाएगा log one point three plus log ten to the power minus five, यही आएगा हमारे पास वैल्यू।
और इसको सिंप्लीफाई करो तो पी के क्या हो जाएगा, ये वैल्यू हो जाएगी माइनस फाइव, तो ये माइनस रहने दो। अच्छा ये लॉग वन पॉइंट थ्री है। यहाँ पे मैं अपनी प्लानिंग चेंज कर रहा हूँ, ठीक है, क्यों? क्योंकि ये लॉग वन पॉइंट थ्री तो हमें दिया नहीं है, फिर हम उलझ जाएंगे। अब एक और प्लानिंग मेरे दिमाग में आ गई है जो ज़्यादा बेटर है, ठीक है ना। वो क्या है, यहाँ से लॉग हटा सकते हैं लॉग का रूल लगा के। देखो कैसे, इसको मैं लिख रहा हूँ log minus log of H plus, this is equal to minus log of K, और ये तो मैंने पहले बता दिया एक्स, इसको मैं लिख देता हूँ लॉग एक्स, यही एक्स चाहिए मुझे, इस पूरे रेशियो को एक्स लिख दिया, तो ये लॉग के रूल से सेटल हो जाएगा। कैसे, आ, इसको एक काम करो आप, इसको इधर ले आओ, जैसे भी करना है इसको इधर ले आता हूँ मैं, तो ये हो जाएगा log K A minus log H plus, ठीक है, and this is equal to log X, और ये अब ए माइनस बी के सेट हो जाएगा रूल पे, तो log K by H plus, this is equal to log X. अब दोनों साइड से लॉग हट गया, तो इसका मतलब K by concentration of H plus जो हो जाएगा ये हो जाएगा एक्स, यही एक्स की वैल्यू है। अब हम निकालते हैं के, एक्चुअल में इसने डायरेक्ट दे रखा था तो ये प्लानिंग ज़्यादा बेटर है, ठीक है, वो मेरे को बाद में अभी क्लिक किया, ठीक है, जब मैं यहाँ पे लॉग वन पॉइंट थ्री में फंसने लग गया तो, ठीक है। अब आते हैं यहाँ पे शुरुआत करते हैं। पी एच दिया है फोर, तो पी एच फोर है तो इसे concentration of H plus ion कितना हो जाएगा, ten to the power minus four, तो H plus ten to the power minus four और के की वैल्यू इतनी है, तो इसको हम यहाँ पे पुट करते हैं, तो के की value one point three into ten to the power minus five और एच प्लस की वैल्यू है ten to the power minus four, यही है हमारे पास एक्स की वैल्यू, तो ये ऊपर जाएगा तो ये हो जाएगा थर्टीन, तो एक्स आ जाएगा thirteen, this will be the answer. तो यहाँ पे थर्टीन लिख देंगे, यही आंसर होगा हमारा। एक मिनट, इसने हमने कुछ गड़बड़ किया है क्योंकि थर्टीन कहीं आंसर नहीं है, तो कहीं कुछ तो गलती हुई है। एक मिनट, अच्छा यहाँ पे मेरे से कैलकुलेशन, ये ten to the power minus one ऊपर आएगा ना, तो मैंने टेन मान लिया था इसको, ये मेरे से गलत हुआ है, तो इसीलिए मैंने डेसिमल को इधर कर दिया, वो रेदर इधर आएगा, तो ये पॉइंट वन थ्री आ गया हमारे पास B option. Now heading for the next last question है ये, कह रहा है the solubility of A G C L will be maximum in which of the following, किस में मैक्सिमम होगी? देखो मैक्सिमम सॉल्युबिलिटी के लिए एक ही रूल है, कोई भी कॉमन आयन नहीं लगना चाहिए। जैसे ए जी सी एल में ए जी प्लस है और सी एल माइनस है, मान लो बर्तन में, और इसकी सॉल्युबिलिटी मैक्सिमम रखना चाहते हो, तो बाहर से अगर कोई कंपाउंड डाल रहे हो जिसमें कोई भी आयन हो, मान लो A G N O three डाल दो, तो A G N O three has A G plus, तो ये ए जी प्लस के साथ कॉमन हो जाएगा, कॉमन आयन हो गया, तो ये इसकी सॉल्युबिलिटी को कम कर देगा, ठीक है। ऐसे ही मान लो कोई स्टूडेंट एन ए सी एल इसमें डाल दे, तो यहाँ पे सी एल माइनस है, वो सी एल माइनस के साथ कॉमन हो जाएगा, फिर से ये सॉल्युबिलिटी को कम कर देगा। तो सॉल्युबिलिटी को मैक्सिमम रखने के लिए कॉमन आयन अवॉइड करना पड़ता है, तो यही हमारा थीम है। तो यहाँ देखो ये सी एल माइनस है और ए जी प्लस है, तो इसमें तो सी एल माइनस दे रहे हैं, ये नहीं हो सकता है, इसमें भी सी एल माइनस दे रहे हैं, नहीं हो सकता है, इसमें ए जी प्लस दे रहे हैं, ये भी नहीं हो सकता है, क्योंकि A G plus A G plus का कॉमन आयन होगा, इन दोनों में सी एल माइनस का कॉमन आयन हो जाएगा सी एल माइनस के साथ, तो सिर्फ यही आ जाएगा deionized water, D option is correct. Okay, तो बस इतने ही क्वेश्चंस थे इस शिफ्ट में।
ओके, थैंक्स फॉर वॉचिंग। और मैंने आपको बता भी दिया है कि हमारा जो मैंने थियोरी वाला वीडियो लॉन्च किया है जो सिर्फ सब्सक्राइबर्स के लिए है, तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट बॉक्स में मेरे से जो भी थियोरी है जो मैं एस ब्लॉक पी ब्लॉक शुरू कर रहा हूँ, एकदम स्नैपशॉट और एकदम ऐसा बनाऊंगा कि मेंस पूरा अच्छे से क्रैक हो जाएगा, कोई डिटेल नहीं, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। एस ब्लॉक थोड़ा सा लेंदी है, उसमें हो सकता है दस दस पंद्रह पंद्रह मिनट के तीन चार वीडियो बने, ठीक है, लेकिन पी ब्लॉक हर ग्रुप के लिए एक और दस से पंद्रह मिनट में ख़त्म। अब वॉच करो मल्टीपल टाइम सारे मेंस के क्वेश्चन, उसके बाद पी, PYQ कर लेना, सारे क्वेश्चंस हो जाएंगे आपसे। Thanks for watching.